Hello guys, welcome to railway competition तैयारी। दोस्तों, इस वीडियो में आज बात करेंगे कि bsf का जो रेडियो मैकेनिक का है और हेड कांस्टेबल का एग्ज़ाम है, डिस्क्रिप्शन टेस्ट का एग्ज़ाम है, उसके अभी तक कोई एडमिट कार्ड भी नहीं आया है, ना कोई मैसेज आया है, क्या एग्ज़ाम date चेंज हो सकती है क्या। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आपकी एग्ज़ाम date चेंज होगी या नहीं होगी। तो आइए जानते हैं, मैं आपको बता रहा हूँ एग्ज़ाम date चेंज होगी या नहीं होगी। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि bsf के, रेलवे के, राजस्थान पुलिस के और ऑल इंडिया की गवर्नमेंट जॉब है उसके बारे में सभी जानकारी इसी चैनल पर सबसे पहले आपको मिलती रहेगी। तो दोस्तों, मैं आपको बता देता हूं कि एग्ज़ाम की डेट है वो चेंज नहीं होगी, क्योंकि ऑलरेडी आपका एग्ज़ाम की डेट है वो पोस्टपेंडेड हो चुकी है। क्योंकि पहले जो सितंबर के माह में उसका एग्ज़ाम होना था, उसका एग्ज़ाम आपका बहुत ही बाद में करवाया गया था, तो इस कारण से जून और जुलाई में वहाँ एग्ज़ाम होने वाले थे। तो एग्ज़ाम डेट अब चेंज नहीं होगी दो बार, क्योंकि एक बार ऑलरेडी पोस्टपेंडेड हो चुकी है। तो आपका एग्ज़ाम दो फरवरी को ही होगा। तो आप कैंडिडेट ध्यान दें, ज़्यादा से ज़्यादा अपना पढ़ाई करें, क्योंकि एग्ज़ाम चेंज होने वाला नहीं है। अब बात रही एडमिट कार्ड की, एडमिट कार्ड कब आएंगे? दो फरवरी का एग्ज़ाम हो सकता है, निन्यानवे परसेंट आपका मैं कह सकता हूँ, वन परसेंट आपको नहीं कह सकता हूँ एग्ज़ाम होगा या नहीं होगा, क्योंकि एग्ज़ाम पोस्टपेंडेड के चांस नहीं है। मैंने जो आर ओ में लगे हैं और आर एम में जो लगे हैं उनसे बात हुई है कि एग्ज़ाम अभी तक कोई पोस्टपेंड होने का चांस नहीं है, क्योंकि बेंगलोर में वहाँ पे आपका पेपर बना रहे हैं और पेपर करवा सकते हैं। दो तारीख को आपका एग्ज़ाम होगा और मेरे हिसाब से निन्यानवे परसेंट आपका एग्ज़ाम होगा। तो आप जमकर तैयारी करें, क्योंकि ऑलरेडी एग्ज़ाम एक बार पोस्टपेंडेड हो चुका है, तो अब आगे इसका एग्ज़ाम पोस्टपेंडेड होने के चांस बिल्कुल ही नहीं है। अब मैं बात करता हूँ एडमिट कार्ड की। तो एडमिट कार्ड आपके है बीस तारीख से पच्चीस तारीख के बीच में एडमिट कार्ड आएंगे, क्योंकि पिछली बार ही आपके दस दिन पहले एडमिट कार्ड आए थे और दस दिन पहले लगभग एडमिट कार्ड आएंगे, सात या आठ दिन पहले आए थे। तो इतना जल्दी अभी अठारह तारीख हुए तो दो दिन के बाद आपका एडमिट कार्ड आने के हंड्रेड परसेंट चांस रहेगा। बीस से पच्चीस के बीच में या तो कोई मैसेज आएगा या एडमिट कार्ड आएगा। अगर बीस से पच्चीस के बीच में कोई भी नोटिफिकेशन या कुछ भी नहीं आया तो आपके एग्ज़ाम पोस्टपेंडेड होने के चांस बन सकते हैं। बाकी आपके एग्ज़ाम पोस्टपेंडेड होने के चांस बिल्कुल भी नहीं है। तो निन्यानवे परसेंट तो मेरे हिसाब से आपका एग्ज़ाम पोस्टपेंडेड नहीं होगा, क्योंकि एक बार पोस्टपेंडेड हो चुका है। जो पहले आपकी डेट पोस्टपेंडेड हुई है उसका मैं आपको पीडीएफ बता देता हूँ, वो मेरे पास पीडीएफ पड़ी है, उसमें मैं बता देता हूँ कि कौन कौन से हमारे जो फिजिकल का टेस्ट था, इससे पहले का टेस्ट था, वो आपका पोस्टपेंडेड हुआ था, उसके बारे में मैं बता देता हूँ।
ये bsf की वेबसाइट पे था पूरा post post pended date sheet common requirement 2018-19 जो एग्जाम हमारे पोस्ट पेंडेड हुए थे उसकी लिस्ट है कि इसमें यहाँ पर ये प्रपोज पोस्ट पेंडेड यहाँ पर पोस्ट पेंडेड हुए थे जो एग्जाम आगे खिसके थे, और ये है अप्रूव डेट है। तो सबसे पहले आपके फार्म भरवाने की डेट थी उनके पास 15 तारीख, वहाँ से कंप्लीट किया। फिर 13 मई उस समय आपका आया था, वहाँ तक यहाँ तक यानी फार्म का प्रोसेस चला, 24 जून तक फार्म का प्रोसेस चला, यहाँ तक कोई डेट पोस्टपेंडेड नहीं हुई। लेकिन यहाँ पे इनको school feeding of data in portal, school में जहाँ उन्होंने डाटा दिया 13 जून से 2019 से 5 जुलाई 2019 के बीच में देना था, लेकिन उन्होंने 25 जुलाई से 14 अगस्त के बीच में उनका एग्जाम करवाने के लिए स्कूल तैयार की। तो यहाँ पे उन्होंने पोस्ट पेंडेड एक डेट आगे सिरकाई। उसके बाद क्या हुआ कि रोल नंबर अलॉटमेंट करने थे वो 15 जुलाई 2019 को करने थे, तो 16 जुलाई 2019 के बीच में करने थे, लेकिन उन्होंने 5 सितंबर से 6 सितंबर के बीच में किया। तो उन्होंने ये डेट भी उन्होंने पोस्टपेंडेड की। इस प्रकार जब उन्होंने एक डेट पोस्टपेंडेड कर दी तो आगे सभी डेट धीरे धीरे पोस्टपेंडेड अपने आप होना ही था। तो उन्होंने फर्स्ट देखो, बाकी तो ये उनके रोल नंबर अलॉटमेंट करने के, स्कूल करने के लिए एडमिट कार्ड बनाने की डेट है वो हमारे वो इसमें बताई है, लेकिन हमारे काम की है फर्स्ट रिटन टेस्ट। पहला आपका रिटन टेस्ट हुआ तो ओएमआर बेस का 28 जुलाई 2019 को होना था, लेकिन आपके 22 सितंबर 2019 को हुआ। तो ये आपके जुलाई से अगस्त और सितंबर दो महीने आगे खिसकाया था। फिर उसके बाद क्वालिफाई कैंडिडेट का रिजल्ट का डेट है वो आगे खिसक गई ऑटोमेटिक। तो उसके बाद pst और फिजिकल डॉक्यूमेंट की बात करते हैं, यह आपका 9 अक्टूबर से 24 अक्टूबर के बीच में होना था, लेकिन 2 दिसंबर से 18 दिसंबर के बीच में उन्होंने कंप्लीट करवाया। तो 18 दिसंबर को उनका यानी कंप्लीट हुआ। उसके बाद हमारा तीसरा टेस्ट बात करते हैं, रिटन टेस्ट है जो डिस्क्रिप्टिव का एग्जाम है वो 24 नवंबर 2019 को होने वाला था पिछली वाली डेटों के हिसाब से, लेकिन एग्जाम की डेट पोस्टपेंडेड की है तो उस समय आपका 2 फरवरी 2020 को, यानी 2 फरवरी आने वाले को आपका एग्जाम की डेट एक बार 24 नवंबर से 2 फरवरी को एग्जाम की डेट पोस्टपोन्ड हो चुकी है। तो अब एग्जाम की डेट दोबारा पोस्टपोन्ड होने के चांस नहीं है। इस प्रकार आपका 2 फरवरी 2020 को आपका एग्जाम होने वाला है। एडमिट कार्ड के बारे में इसमें कहीं नहीं लिखा है कि एडमिट कार्ड आपका कितनी तारीख को आएगा। ये तो उनके डिस्क्रिप्टिव टेस्ट पेपर है, बनाने की तारीख है 20 दिसंबर, 22 दिसंबर, और डिस्क्रिप्टिव पेपर है वो सेंटर पे देंगे वो आपके 29 जनवरी 2020, 30 जनवरी 2020 के तो उनको जिस कॉलेज में या स्कूल में उनका एग्जाम करवाना है वहाँ पे इनको देना है। 29 जनवरी और 30 जनवरी के बीच ये डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन पेपर बनाकर रिक्रूटमेंट सेंटर पे भेज दिए जाएंगे।
फिर उसके बाद receiving of answer sheet at common frontier headquarter, वहाँ पे इनको ये तीन फरवरी से पाँच फरवरी के बीच में हमारा जो एग्ज़ाम होगा वो भेज दिया जाएगा। उसके बाद इसका फाइनल मेडिकल एग्ज़ाम की है तारीख तेरह अप्रैल 2020 से चौबीस अप्रैल के बीच में चलेगा। उसके बाद में आपका मेडिकल के रिव्यू होगा और उसके डॉक्यूमेंट का प्रोसेस जो लिया जाएगा। उसके बाद आपका रिव्यू मेडिकल जिनका पॉइंट दिया जाएगा उनको एक जून से 2020 से 12 जून 2020 के बीच में बुलाया जाएगा। ये पीडीएफ तो पुरानी है, काफ़ी दिनों से ग्रुप में चल रही है, लेकिन किसी कैंडिडेट को पता नहीं चला कि डेट पोस्टपेंड एक बार हो चुकी है। तो अब एक बार पोस्टपेंडेड होने के बाद डेट आगे जाने के बाद वापस डेट आगे जाने का चांस नहीं है। और फाइनल रिजल्ट की बात करें तो 20 अप्रैल को होने वाला था, लेकिन 22 जून 2020 को अब होने वाला है। इस प्रकार इसमें डेट आपकी पोस्टपेंडेड हो चुकी है। तो अब दोस्तों 99.99% आपका एग्जाम की डेट पोस्टपेंडेड होने के चांस नहीं है। तो आपको पढ़ाई करना है। एग्जाम की डेट एक बार पोस्टपेंडेड हो चुकी है, अब एग्जाम की डेट पोस्टपेंडेड नहीं होगी। और बात रही एडमिट कार्ड की, तो 20 तारीख से 25 तारीख के बीच में आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो सभी अपने कैंडिडेट को भेज दें, क्यों कि चिंता ना करें, आपका एग्जाम आगे खिसकने वाला नहीं है। तो पढ़ाई जारी रखें, अपना स्टडी जारी रखें। और जो भी आपको डिस्क्रिप्टिव टेस्ट का सिलेबस देखना है उसका वीडियो मैंने बना रखा है, उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, ताकि आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा देख सकते हैं। और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन को दबा दें, जिससे आने वाले नोटिफिकेशन के बारे में सबसे पहले आपको जानकारी मिलती रहे। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।